एक बाती बात है एक गाओं में एक बैल रहता था जिसको खुमनग बहुत पसंद था वह खुमता गुमता जंगल में जा पहुचा और आते समय गाओं का रास्ता ही भूल गया वह चलता हुआ एक तालाप के पास पहुचा जहां पर उसने पानी पिया और वहां की हरी भरी गास खाने लगा जिसे खाकर वह बहुत खुश हो गया और उपर मूँ करके चलाने लगा उसी समय जंगल का राजा शेर तालाप के पास पानी पीने जा रहा था जब शेर ने बैल की भयानक आवास सुनी तो उसने सोचा ज़रूर जंगल में कोई खतरनाव जानवर आ गया है इसलिए शेर बिना पानी पिये ही अपनी गुपा के तरफ भागने लगा शेर को इस तरहां डर कर भागते हुए दो सियार ने देख लिया बहे शेर के मंत्री बनना चाहते थे उन्होंने सोचा यही सही समय है शेर का भरोसा जीतने का दोनों सियार शेर की गुपा में गए और बोले हमने आपको डर कर गुपा के और आते देखा था आप जिस आवास से डर रहे थे वह एक बैल की है यदि आप चाहे तो हम उसे आपके पास लेकर आ सकते हैं कुछ समय बाद शेर और बैल बहुत ही अच्छे मित्र बन गए शेर ने बैल को अपना सलाकार रख लिया यह बाद जानकर दोनों सियार उनकी दोस्ती से जलने लगी क्योंकि उन्होंने जो मंत्री बनने का सोचा था वह नहीं हो पाया दोनों सियार ने तरकीद निकाली और शेर के पास गए वह शेर से बोले बैल आपसे केवल मित्रता का दिखावा करता है लेकिन हमने उसके मूँ से सुना है कि वह आपको अपने दोनों बड़े सीगों से मार कर जंगल का राजा बनना चासा है पहले तो शेर ने विश्वास नहीं किया लेकिन उसे ऐसा लगने लगा दोनों सियार इसके बाद बैल के पास गए वह बैल से बोले कि शेर तुमसे केवल मित्रता का दिखावा करता है मौका मिलने पर वह तुमको मार कर खा जाएगा बैल को यह जान कर बहुत गुस्ता आया और वह शेर से मिलने के लिए जाने लगा सियार पहले ही शेर के पास जाकर बोले कि बैल आपको मारने के लिए आ रहा है बैल को गुस्ते में आता दे शेर ने सियार की बाद सब समझी और बैल पर हमला कर दिया बैल ने भी शेर पर हमला किया और दोनों आपस में लड़ने लगे अंत में शेर ने बैल को मार दिया और दोनों सियारों को अपना मंत्री बना लिया तो बच्चों हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों के कहने में नहीं आना चाहिए और अपनी मित्रता पर शक नहीं करना चाहिए अच्छे मित्र बहुत ही मुश्किल से मिलते हैं इसलिए हमें उन्हें संजोग कर रखना चाहिए तो प्यारे बच्चों आज आप सभी को चित्र बनाना है बैल और शेर का